लेकिन अभी पता चला है कि वो प्रेग्नेंट है।
गिरधर, जी गिरधर सुनो, डिम्पी को हर रोज।
Saavi की सिर्फ एक झलक देखने के लिए पिछले पंद्रह मिनट से ये शूलेस बनने की जो एक्टिंग कर रहे हैं और मुझसे कह रहा है कि ज़रूरी बातों पर ध्यान।
क्योंकि Saavi के लिए भी जो फीलिंग्स थी वो Manav'letter पढ़ने के बाद कहीं ना कहीं दब गई। कि ज़िंदगी के ऊपर ख़तरा था तो वो Saavi ने अपने ऊपर ले लिया और उनको बहुत ज़्यादा चोट आई। तो मैंने उनकी हर तरह से हेल्प करने की कोशिश की।
सो Nityam, सबसे पहले तो ये बताइए कि आज क्या घर में हो रहा है? यहाँ पर Saavi भी बैठी हैं एक तरफ, दूसरी तरफ आप भी हैं, और किस बात को लेके आज इतना डिस्कशन चल रहा है?
डिम्पी को हमने जैसे कि लीप से पहले घर से बाहर निकाल दिया था और उन्होंने मेरे ऊपर हमला किया, Saavi के ऊपर हमला किया, हिमेश चाचू की जान लेने की कोशिश की और भी काफ़ी सारे जो उन्होंने कांड किए हैं, तो उसकी वजह से हम उन्हें घर से बाहर निकाल देते हैं। मैं उनका खुद हाथ पकड़ के घर से बाहर फेंक देता हूँ। लेकिन अभी पता चला है कि वो प्रेग्नेंट है और हिमेश चाचू जो है उनके बच्चे की माँ बनने वाली हैं, तो एक सिंपैथी उन्हें मिल रही है क्योंकि वो हैं तो दालमिया परिवार की बहू ही, इस घराने की बहू हैं और क्योंकि हिमेश चाचू से हम प्यार करते हैं, उनकी बीवी हैं, उनके होने वाले बच्चे के लिए केयर है, उनको परवाह है, तो वो चाहते हैं कि उसका ख़ास ख्याल रखें और उनकी नज़रों के अंदर वो बच्चा साथ खैरियत से इस दुनिया में आए। तो उन सबको लेके एक डिस्कशन चल रहा है कि इनका क्या करना है। लेकिन मैं अग्री नहीं करता कि हमें लाने की कोई ज़रूरत नहीं है इस घर में। अगर आपको बच्चे का ख्याल रखना है तो और भी काफ़ी सारे से काफ़ी सारे तरीके हैं, आप पैसा दे दो या कहीं और जाके कर सकते हो, ये सब कर सकते हो। ले, लेकिन माँ बोलती हैं कि नहीं, मैंने कुछ डिसीजन लिया है, सोच समझ के लिया है और अब वो यहीं रहेगी। तो उसी चीज़ पे एक नाराज़गी है मेरी। और क्योंकि Saavi के लिए भी जो फीलिंग्स थी वो Manav'letter पढ़ने के बाद कहीं ना कहीं दब गई। <clears throat> लेकिन अभी भी एक परवाह है, एक फ़िक्र है उनकी कि वो जल्द से जल्द ठीक हो जाएं और अपने घर चली जाएं।
वही, लेकिन दूसरी तरफ अगर Saavi की और Nityam की अगर हम बात करें तो उनके रिश्ते में भी का-, काफ़ी उतार चढ़ाव चल रहा है, उस पर क्या कहेंगे?
तो रिश्ता तो शुरू से ही अप्स एंड डाउन्स दोनों ही है। <clears throat> लेकिन ये है कि कहीं ना कहीं पहले Saavi Nityam से बहुत प्यार करती थी, ये हमने दिखाया है, लेकिन एक Nityam का सॉफ्ट कॉर्नर जो है Saavi के लिए वो हमने ये दिखाना शुरू किया। लेकिन उसमें क्या है कि मानव जो है उनके बेस्ट फ्रेंड, उनका भी कहीं ना कहीं एक प्यार है। जो लेटर मुझे मिलता है, जो मैं पढ़ता हूँ, तो मुझे थोड़ा सा हर्ट फील होता है कि यार ऐसा क्यों। लेकिन मैंने अभी तक ये दिमाग नहीं लगाया कि ये लेटर Saavi की तरफ से नहीं है, ये लेटर मानव की तरफ से है, उनके इमोशंस हैं, उनकी फीलिंग्स हैं। तो कहीं ना कहीं वो सॉफ्ट कॉर्नर, वो फीलिंग्स, वो प्यार की शुरुआत Nityam की तरफ से शुरू हो गया है। लेकिन ये सब पढ़ने के बाद ये रिश्ते में फिर वैसा ही कि Nityam जैसा खड़ूस है, अकड़ू है, एरोगेंस है, तो वो वापस आ गया। और I think ये नोक झोंक चलती रहेगी तो सब कुछ आपको मिलता रहेगा, क्यूट हरकतें, लड़ाई झगड़ा, प्यार, रोमांस, सब कुछ।
Nityam के दिल में Nityam के दिल में भी क्या चल रहा है Saavi के लिए? क्या मतलब जो बीच में डाइवोर्स होने की बात हो रही थी, फिर जो कई सारी चीज़ें हुई, अब क्या रिश्ता है?
बड़ी बेसिक सी बात है कि जब आपकी ज़िंदगी पर के ऊपर ख़तरा था तो वो Saavi ने अपने ऊपर ले लिया और उनको बहुत ज़्यादा चोट आई। तो मैंने उनकी हर तरह से हेल्प करने की कोशिश की। मैं चाहता था कि जल्द से जल्द वो रिकवर हो जाएं और वो हो भी रही हैं। तो वो अब एक फ़ीलिंग जो है वो Nityam के अंदर आ चुकी है कि कुछ भी है यार, Saavi एक बहुत अच्छी लड़की हैं और मैं चाहूँगा कि उनसे बहुत अच्छी तरीके से मतलब उनका ख्याल रख पाऊँ। और कहीं ना कहीं उसके मन से ये था कि यार ये डिवोर्स जो है इसको एक्सटेंड करा देते हैं, ये एक्सटेंशन अगर मिल जाए तो शायद मैं अच्छे से ख्याल रख पाऊँगा। लेकिन ये लेटर पढ़ने के बाद मुझे लगा कि मैंने ऐसा क्यों किया। हर बार की तरह जब हम करीब आने की कोशिश करते हैं तो हालात हमें एक दूसरे से दूर ले जाते हैं। Thank you very much.